Hello everyone, welcome back Royal Career Online Classes. मैं हूं अशफाक और आज जो आपके लिए क्लास लेकर आया हूं वो रहेगा Social Science के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। यहाँ पे हम लोग Social Science के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जिसकी संख्या होगी 30, जो कि काफी होगा महत्वपूर्ण, काफी होगा आपका vvi। तो बस शुरू से आखिर तक आप लोग बने रहेंगे, हर एक क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, क्योंकि हर एक क्वेश्चन आप सबके लिए काफी का होगा, बहुमूल्य होने वाला है। तो जल्दी से सेशन को शेयर कर देंगे दोस्तों के साथ, सब दोस्त भी आ जाएंगे आपके साथ, तो बहुत मजा आएगा इस क्लास में। तो चलिए हम लोग क्लास को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले यदि क्लास में जो नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे, ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप भी प्रत्येक दिन तैयारी कर सकते हैं। चलिए तो हम लोग देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। चलिए आपके सामने पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। तो अब हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपके सामने इस तरह से कहा गया यहाँ पे। चलिए रहा आपका पहला क्वेश्चन, कहता है यहाँ पे चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? क्या बोला गया? चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन आपका पेड़ बचाने से, दूसरा आपका शराबबंदी से, तीसरा आपका आर्थिक शोषण की मुक्ति से, और चौथा में कहा गया आपका बाल मजदूरी से। तो चिपको आंदोलन जो है वो किससे संबंधित है? पेड़ बचाने से संबंधित है। किससे? पेड़ बचाने से संबंधित है, जो भारत में सबसे पहले उत्तराखंड राज्य से स्टार्ट की गई थी। चलिए क्लियर है, बहुत अच्छा। बहुत सारे स्टूडेंटों ने इसका आंसर दे, मतलब भेजा, तो बस आप लोग जल्दी जल्दी आंसर बता के बताते रहेंगे कमेंट में, तो खूब मजा आएगा क्लास में। चलिए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकेंड। दूसरा नंबर क्वेश्चन कहता है आपका, राजनीतिक दलों की नींव किस देश में पड़ी? राजनीतिक दलों की नींव किस देश में पड़ी? पहला ऑप्शन आपका है ब्रिटेन, दूसरा आपका है भारत, तीसरा आपका फ्रांस, चौथा आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर 1 ब्रिटेन। क्या हो जाएगा आपका? ब्रिटेन इसका राइट आंसर होगा। यहां पे जो भी क्वेश्चन होगा काफी बहुमूल्य, काफी vvi क्वेश्चन होगा आपके एग्जाम के लिए। तो बस आप लगातार बने रहेंगे, आंसर बताते रहेंगे, ताकि आपको भी लगे कि आपकी तैयारी अब तक कहां तक हो चुकी है। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में कहता क्या? तो क्वेश्चन नंबर 3 आपका कहता इस तरह से है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 भी आपको दिख रहा होगा। 3 में कहा गया यहाँ पे इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता? चारों ऑप्शन में से कौन सा राज्य पिछड़ा है जल्दी से बता देंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन आपका है पंजाब, सेकेंड में आपका केरल, थर्ड है आपका बिहार और फोर्थ में आपका है दिल्ली। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका बिहार। क्या हो जाएगा? बिहार आपका पिछड़ा राज्य कहलाता है।
क्लियर है इतना? चलिए क्लियर है तो बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं question number four. Question number four कहता क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर में कहा गया आपका, यहाँ पर देखिएगा क्लियर दिख रहा होगा, शेयर बाजार की नियामक संस्था कौन है? शेयर बाजार की जो नियामक संस्था है उसे बताना है जल्दी से फटाफट। ध्यान यहाँ रखेंगे क्वेश्चन पे, जैसे ही क्वेश्चन आपको दिखे फटाक से आप क्वेश्चन पढ़े और आंसर भेजे। पहला ऑप्शन आपका सेबी, सॉरी पहला आपका एसबीआई, दूसरा आपका है सेबी, तीसरा आपका आरबीआई और चौथा आपका स्टॉक एक्सचेंज। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जो नियामक संस्था होती है शेयर बाजार की, वो होती है सेबी, जिसका फुल फॉर्म होता है stock exchange board of India. SEBI का फुल फॉर्म क्या होता है? Stock exchange board of India. यह होता है इसका राइट आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। चलिए देख लेते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा क्या गया उसको देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में कहा गया रूस में जार का क्या अर्थ होता है? जल्दी से फटाफट जल्दी बताएंगे सब लोग, रूस में जार का क्या अर्थ होता है? बहुत अच्छा, सबका आंसर आ रहा है। पहला ऑप्शन आपका क्या है? पीने का बर्तन। सेकंड ऑप्शन में है पानी रखने का बर्तन। थर्ड में है रूस की जनता और डी में है यानी कि फोर्थ में आपका रूस का सम्राट। तो रूस में जो जार का अर्थ होता है वो होता है आपका रूस का सम्राट। क्या होता है? रूस का सम्राट। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर होगा। चलिए हम लोग देखते हैं आगे अगला क्वेश्चन, जो कि होगा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। यहाँ पे जो भी क्वेश्चन है काफी vvi, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बस आप यहाँ ध्यान से आंसर बताते रहेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो दिख रहा है आपका वो आपका इस तरह से है, महासागर के तली पर होने वाले कंपन को क्या कहते हैं? महासागर की तली पर होने वाले कंपन को क्या कहते हैं, यही आपका क्वेश्चन में है। तो बता देंगे जल्दी से क्या कहते हैं। पहला आपका है भूकंप, दूसरा आपका चक्रवात, तीसरा आपका सुनामी और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो महासागर की जो तली पे होने वाले जो कंपन होते हैं उसे हम लोग कहते हैं सुनामी। क्या कहते हैं? सुनामी कहते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट होगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो सब स्टूडेंट लगातार आंसर भेजते रहेंगे जिस तरह से आप भेज रहे हैं, है ना, इधर उधर गप उप में नहीं लगेंगे, सब लोग जल्दी से आंसर बना के भेजते रहेंगे। चलिए हम लोग देख लेते हैं question number seven. Question number seven आपका कहता क्या है, सामने आपके क्वेश्चन नंबर सेवन भी आ चुका है। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहता है निम्न में से कौन सी सेवा गैर सरकारी है, यानी कि सरकारी जो नहीं है वो बतानी है। पहला ऑप्शन आपका कहता है सैन्य सेवा, दूसरा आपका है वित्त सेवा, तीसरा आपका मॉल सेवा और चौथा आपका रेल सेवा। तो ध्यान रखिएगा इसमें जो गैर सरकारी बोल है वो वो हमें बतानी है। तो गैर सरकारी जो है वह आपका मॉल सेवा। कौन सी सेवा? मॉल सेवा है इसका राइट आंसर।
चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका एट। क्वेश्चन नंबर एट में कहता क्या है, एट भी आपके सामने दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया यहाँ पे, इनमें कौन मानव जनित आपदा है, मानव के द्वारा लाई गई आपदा कौन सी है वो हमें बतानी है। जल्दी से सब लोग आंसर कमेंट करेंगे। पहला ऑप्शन आपका सांप्रदायिक दंगे, सेकंड में आपका आतंकवाद, थर्ड है आपका महामारी और फोर्थ में है उपरोक्त सभी। तो ध्यान दीजिएगा आप, सांप्रदायिक दंगे जो होते हैं वो भी मानव ही कराता है, आतंकवाद जो होता है वो मानव ही होता है, महामारी भी मानव के द्वारा ही आती है। चौथा ऑप्शन जो आपको दिख रहा है उपरोक्त सभी, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन नंबर अब होगा आपका नाइन। यहाँ पे हम लोग 25 क्वेश्चन देखेंगे। कितने क्वेश्चन देखेंगे? 25 क्वेश्चन देखेंगे और हर एक क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण, काफी वीवीआई है। तो जो क्लास में देरी से आए होंगे क्लास को लाइक कर देंगे, ऐसे सब स्टूडेंट लाइक कर देंगे, आप लोग भूल भी जाते हैं लाइक करना। और जो चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे ताकि आपको भी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो बहुत सारे स्टूडेंटों ने क्वेश्चन नंबर नौ का भी आंसर हमें कमेंट करके भेज दिया, जिसमें रवि कुमार, इरफान, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, सबका नाम लेना थोड़ा मुश्किल है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन कहता क्या है, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है, बताना है। पहला ऑप्शन है डिगबोई, सेकंड है आपका बाबा बुदन है ना, थर्ड आपका जादूगोड़ा और फोर्थ में है आपका घाटशिला। तो यहाँ पे जो यूरेनियम का जो प्रमुख उत्पादक स्थल है वह आपका है जादूगोड़ा। क्या आपका जादूगोड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्लियर इतना क्वेश्चन नंबर नाइन तक क्लियर है, सबका सही हो रहा होगा, खूब मजा भी आ रहा होगा क्लास में, क्योंकि बहुत ही vvi क्वेश्चन, बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया भारत का वित्तीय वर्ष कहा जाता है, कब से कब तक भारत की वित्तीय वर्ष कही जाती है। पहला ऑप्शन आपका है एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक, दूसरा ऑप्शन आपका एक जुलाई से तीस जून तक, तीसरा ऑप्शन आपका एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक और चौथा ऑप्शन आपका है एक सितंबर से इकतीस अगस्त तक। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो जाएगा आपका option number third, option number third एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक जो होती है वो होती कहलाती है आपका वित्तीय वर्ष। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, वो क्या कहता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन में कहा गया बिहार का कौन सा हिस्सा बाढ़ग्रस्त है? पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी, हाँ ना, उत्तरी, दक्षिणी। तो बिहार का कौन सा हिस्सा बाढ़ग्रस्त है? पहला ऑप्शन आपका पूर्वी बिहार, सेकंड आपका पश्चिमी बिहार, थर्ड आपका उत्तरी बिहार और फोर्थ में कहा गया कोई नहीं। बिल्कुल ये फोर्थ तो होगा नहीं क्योंकि बिहार में बाढ़ आती है और सबसे अधिक जो बाढ़ का प्रकोप देखा जाता है वो देखा जाता है उत्तरी बिहार में, जो कि दरभंगा, समस्तीपुर, मधुबनी इस सब का जो क्षेत्र कहलाता है वो सब उत्तरी बिहार के अंतर्गत ही आता है। चलिए इतना क्लियर है, क्वेश्चन नंबर इलेवन भी क्लियर है। बहुत इजी क्वेश्चन, बहुत ही vvi क्वेश्चन, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आते भी हैं एग्जाम में, तो ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा और खूब मजा आने वाला है क्लास में। और जो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन ट्वेल्व भी को देख लेते हैं। ट्वेल्व का था लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए तथा जनता द्वारा किया गया शासन शासन है, यह कथन किसका है यह हमें बताना है। तो पहला ऑप्शन क्या है आपका, इसमें देखिएगा, पहला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा अरस्तु, सेकंड ऑप्शन आपका अब्राहम लिंकन, थर्ड है आपका रूसो, फोर्थ में आपका महात्मा गांधी। तो ट्वेल्व का जो राइट आंसर होगा वो बहुत ही पॉपुलर, ये आपका परिभाषा समझिए तो लोकतंत्र की, ये इसका राइट आंसर क्या है, अब्राहम लिंकन। किसका? अब्राहम लिंकन का यह कथन है, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए तथा जनता द्वारा किया गया शासन है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर देखते हैं थर्टीन, तेरह नंबर को देखते हैं। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो जल्दी से बता देंगे इसका आंसर क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। थर्टीन नंबर कहता है शुद्ध सोने की पहचान की जाती है, किसके द्वारा शुद्ध सोने की पहचान की जाती है? पहला ऑप्शन आपका ट्रेडमार्क, दूसरा आपका हॉलमार्क, तीसरा एग मार्क, चौथा उल मार्क। तो शुद्ध सोने की जो पहचान की जाती है वो हॉलमार्क के द्वारा, ऑप्शन नंबर सेकेंड इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कहता क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया इस तरह से है, देखिएगा यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन लॉन्ग लिखा हुआ है। चलिए यहाँ पे रहा आपका क्वेश्चन, तो फोर्टीन में कहा गया क्वेश्चन आपका इस तरह से है, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई? तो यहाँ पे चार ऑप्शन इसके लिए भी दिए गए। पहला आपका बारदोली, सेकंड में आपका अहमदाबाद, तीसरा आपका खेरा, चौथा आपका चंपारण। तो यह वल्लभ भाई पटेल को जो सरदार की उपाधि दी गई थी वो बारदोली आंदोलन के, कौन सा आंदोलन? बारदोली किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी। इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही इसका राइट हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में कहता क्या है, यहाँ आ गया आपके सामने क्वेश्चन है फिफ्टीन। तो फिफ्टीन में कहा गया क्वेश्चन इस तरह से, निम्न में कौन रबी फसल है? निम्न में कौन रबी रबी फसल है? पहला ऑप्शन आपका धान, सेकंड है आपका मक्का, थर्ड है आपका दलहन और फोर्थ है आपका गेहूं। तो इसमें जो रबी फसल है वो है आपका गेहूं। क्या आपका रबी फसल क्या आपका गेहूं है जो जिसकी बुआई अब की जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, सिक्सटीन। वो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या है? चलिए सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन भी आपके सामने क्लियर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कहा गया, देख सकते हैं, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर कि सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया है। तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में बोला गया आपका ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य में शुरू हुआ? ताड़ी के खिलाफ आंदोलन जो है किस राज्य में शुरू हुआ था ये बताना है। पहला ऑप्शन आपका बिहार, दूसरा ऑप्शन आपका उत्तर प्रदेश, तीसरा आपका आंध्र प्रदेश और चौथा आपका तमिलनाडु। तो इसके लिए जो खिलाफ आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था वो हुआ था आपका ऑप्शन नंबर थ्री आंध्र प्रदेश। किसके कहाँ हुआ था? आंध्र प्रदेश में ताड़ी के विरुद्ध आंदोलन शुरू हुआ था। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सेवनटीन। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन कुल आपके 25 क्वेश्चन को देखेंगे। हर एक क्वेश्चन काफी vvi काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। बस आप लोग आखिर तक बने रहेंगे और फटाफट आंसर बताते रहेंगे। काफी vvi काफी इंपॉर्टेंट क्लास और क्वेश्चन है आपका। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है। कहा गया भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख नेता, नेता कौन थे? भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? पहला ऑप्शन आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू, सेकंड में आपका मौलाना अबुल कलाम, तीसरा आपका महात्मा गांधी, चौथा आपका सुभाष चंद्र बोस। तो इसके जो राइट आंसर होंगे वो हो जाएंगे ऑप्शन नंबर थर्ड। क्या होगा? Option number third Mahatma Gandhi. Very good, बहुत सारे स्टूडेंट का आंसर बहुत जल्दी आया था, इसलिए जल्दी जल्दी आंसर सब स्टूडेंट बना के भेजते रहेंगे, सब स्टूडेंट कमेंट में आंसर भेजते रहेंगे ताकि आपको भी लगना चाहिए कि आपका सही हो रहा है या गलत हो रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका होगा वो 18 नंबर। तो 18 नंबर में कहता क्या, यहाँ पे क्वेश्चन आपका क्लियर है 18 नंबर भी। चलिए ये आपका रहा क्लियर क्वेश्चन। तो 18 नंबर क्वेश्चन कहता है आपका बैंकों का बैंक किस बैंक को कहा जाता है? पहला ऑप्शन आपको देख ही रहा है सेंट्रल बैंक, सेकंड आपका ऑप्शन है स्टेट बैंक, थर्ड है आपका रिजर्व बैंक और फोर्थ है आपका पंजाब बैंक। तो बैंकों का जो बैंक कहा जाता है वो भारतीय रिजर्व बैंक को कहा जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर आपका थर्ड में है, आरबीआई जिसका शॉर्ट नेम होता है, जिसको पैसा छापने की अनुमति है भारत में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं अब नाइनटीन। नाइनटीन का था क्या है क्वेश्चन नंबर 19 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 बहुत ही इजी, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, जल्दी से बता देंगे सब लोग। 19 में कहा गया गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? पहला ऑप्शन है डॉक्टर, सेकंड आपका नाविक, थर्ड है आपका राजनीतिकार, चौथा आपका सिपाही। तो गैरीबाल्डी जो पेशे से था, जल्दी से आप लोग बता देंगे।
चलिए बहुत अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट का आंसर आ रहा। चलिए बहुत अच्छा। तो गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? वो था एक नाविक। क्या था? गैरीबाल्डी पेशे से था नाविक, यानी कि नाव को खेवने वाला, नाव को चलाने वाला। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होने वाले हैं, बस पांच क्वेश्चन और बचे हैं, तो लगातार बने रहेंगे सब स्टूडेंट। जो देरी से आए होंगे क्लास को लाइक जरूर कर देंगे और क्लास खत्म होते ही जो क्वेश्चन आपका छूट गया है उसको देखना ना भूलेंगे, क्योंकि जो क्वेश्चन छूट गया है सब क्वेश्चन आपके लिए काफी है महत्वपूर्ण, काफी है इंपॉर्टेंट। तो देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन ट्वेंटी। सबका आंसर आ ही रहा जल्दी जल्दी। चलिए बहुत अच्छा, इसका क्वेश्चन जो कहता है वो इस तरह से है, काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? पहला ऑप्शन आपका बलुई मिट्टी, दूसरा आपका है लाल मिट्टी, तीसरा आपका रेगुर मिट्टी, चौथा लेटेराइट मिट्टी। तो काली मिट्टी का जो दूसरा नाम है वो है आपका रेगुर मिट्टी। एक चीज और ध्यान रखिएगा, मिट्टी को मृदा भी कही जाती है। क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है, काली मृदा का दूसरा नाम क्या है, और ऑप्शन में जहां जहां मिट्टी लगा हुआ है वहां वहां मृदा भी लिखा जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका इक्कीस। इक्कीस में कहता है क्वेश्चन सामने है इक्कीस, इसमें कहा गया चंपारण सत्याग्रह आंदोलन कब हुआ? जल्दी से बता देंगे। गांधी जी ने चलाया था चंपारण सत्याग्रह आंदोलन। पहला ऑप्शन आपका 1916, दूसरा ऑप्शन है आपका 1917, तीसरा आपका 1918 और चौथा आपका 1920। तो चंपारण सत्याग्रह जो आंदोलन हुआ था वो हुआ था 1917 में गांधी जी के द्वारा भारत में चलाया गया सबसे पहला सत्याग्रह आंदोलन था, याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, वो रहेगा आपका 22। 22 नंबर क्वेश्चन कहता है आपका यहाँ पे 22, चलिए यहाँ पे सामने तो दिख रहा है 22, कहता है वस्तु विनिमय की कठिनाई ने किसको जन्म दिया? वस्तु विनिमय की कठिनाई ने किसको जन्म दिया ये बताना है हमें। तो इसका जो राइट आंसर होगा जल्दी से ऑप्शन देखिए और बताइए। पहला कहता है आतंकवाद को, दूसरा कहा रोजगार को, तीसरा कहता है मुद्रा को, चौथा कहता है फल को। तो वस्तु विनिमय यानी कि वस्तु से वस्तु का आदान प्रदान करने में जो कठिनाई हो रही थी उस कठिनाई को दूर करने के लिए जो आया वो था आपका मुद्रा यानी कि रुपया। ठीक है, तो वस्तु विनिमय की कठिनाई ने किसको जन्म दिया है? तो वो दिया आपका मुद्रा को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 का आता क्या? 23 में क्वेश्चन आपका इस तरह से है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा? भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? पहला ऑप्शन आपका है कबूतर, क्या आपका कबूतर, दूसरा आपका हंस, तीसरा आपका मयूर और चौथा आपका तोता। तो भारत के जो राष्ट्रीय पक्षी है जल्दी से बता देंगे वो है मयूर, जिसको हम लोग मोर कहते हैं। मोर कहें या आप मयूर कहें, बात आपका वही होता है, लेकिन एग्जामों में मोर न देके मयूर ही लिखता है, इसीलिए हम भी यहाँ पे क्वेश्चन का लिए बनाया है, मयूर ही बनाया है, ताकि आप कंफ्यूज ना करें, मोर को ना ढूंढे, मयूर भी रहेगा तो काम चल जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 24, उसका देख लेंगे 25 और आपका आज का क्लास समाप्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 में कहता है रक्त एवं लौह की नीति किसने अपनाई थी? पहला ऑप्शन बिस्मार्क ने, सेकंड ऑप्शन आपका मेजनी, थर्ड में हिटलर, फोर्थ में विलियम प्रथम। तो रक्त एवं लौह की जो नीति अपनाई थी उसका नाम था बिस्मार्क। कौन क्या नाम था उसका? उसका नाम था आपका बिस्मार्क ने बिस्मार्क ने रक्त एवं लौह की नीति को अपनाया था। चलिए अंतिम क्वेश्चन आज के क्लास का 25 नंबर क्वेश्चन। चलिए यहां आ गया आपका 25 नंबर क्वेश्चन। तो 25 में कहता क्या उसको देख लेते हैं। 25 नंबर में आपका कहा गया इस तरह से क्वेश्चन है, टेक्सोल का उपयोग होता है। टेक्सोल एक पौधे से बना हुआ दवा होता है जिसका उपयोग किया जाता है मलेरिया में, मलेरिया को दूर करने के लिए, या एड्स को दूर करने के लिए, या कैंसर को दूर करने के लिए, या पोलियो को दूर करने के लिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा जल्दी से बता देंगे सब लोग। चलिए बहुत अच्छा, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कैंसर को दूर करने के लिए टेक्सोल नामक पौधे का उपयोग करके दवा बनाई जाती है, उसका क्या कैंसर के उपचार के लिए। तो ये आज के क्लास का ये था अंतिम क्वेश्चन, और आज के क्लास में हम लोगों ने देखा 25 क्वेश्चन जो कि थे बहुत ही वीवीआई, काफी इंपॉर्टेंट। तो जो क्लास में देरी से आए होंगे फिर से जरूर देख लेंगे हर एक क्वेश्चन को, क्योंकि सब क्वेश्चन है काफी महत्वपूर्ण, काफी इंपॉर्टेंट। और क्लास को लाइक भी कर देंगे, और साथ ही साथ आप ये भी बता देंगे कि आज का क्लास आपको कैसा लगा और आपका कितना आंसर सही हुआ 25 में। सब स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे कि आपका कितना सही हुआ। उम्मीद करते हैं बहुत सारे स्टूडेंटों का 25 में 25 सही हुआ होगा। तो जो क्लास को अब तक लाइक नहीं किए होंगे, क्लास को सब स्टूडेंट लाइक कर देंगे और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करेंगे। और जो चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे, ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिले और आप भी अपनी तैयारी बिल्कुल आसानी पूर्वक कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग अगले दिन अगले क्लास में। जय हिंद, जय भारत।